फनी उद्यान बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नागफनी उद्यान ये किस जिले में है?
सेंटर तो है आपका राजनांदगांव में है।
तो ये भी आपका देखिए पहला मैथ्स पार्क, याद रखना है, पहला इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि नागफनी का मंदिर इंपॉर्टेंट है, नाग ट्राइबल हार्टलैंड ऑफ इंडिया।
कुमार पहाड़ गणित पार्क रायगढ़ देखिए फनी का मंदिर।
तो जय जोहार दोस्तों, नमस्कार, हेलो। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ में नए पर्यटन स्थल को देखेंगे हम। और ये पार्ट टू वीडियो है, पार्ट वन पहले भी अपलोड कर चुके हैं, वो वाला वीडियो अगर आप देखे नहीं है तो आई बटन में दे दिया हूँ, वीडियो कंप्लीट होने के बाद ज़रूर देख लीजिएगा। पिछले छः महीनों के अंदर जितने भी है ना जो न्यूज़पेपर हो गए, वेब पोर्टल हो गया, ये जितने भी पर्यटन स्थल है वो किसी न किसी हिसाब से किसी न किसी कारण से पर्यटन स्थल या पर्यटन स्थल से संबंधित है, ये चर्चा में थे। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा, ये वीडियो CGPSC PRE और व्यापम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि पार्ट वन और पार्ट टू का जो PDF है, पूरा जो स्लाइड है, है ना, बहुत सारे स्लाइड हैं, उनको कहाँ से डाउनलोड करना है मैं बताऊंगा। चलिए ज़्यादा देरी न करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिएगा सबसे पहले है आपका राजमेरगढ़ की पहाड़ी, ध्यान रखिएगा ये गौरेला पेंड्रा मरवाही के अंतर्गत आता है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर दो करोड़ रुपए के इको फ्रेंडली कॉटेज बनाए जाएंगे, याद रखिएगा। याद रखिएगा कि राजमेरगढ़ है ना, राजमेरगढ़ की पहाड़ी, यहाँ पर दोस्तों ध्यान केंद्र और पारंपरिक बैगा हाट के निर्माण की घोषणा की है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने। याद रखना है कि राजमेरगढ़ की जो ऊंचाई के मामले में, राजमेरगढ़ ऊंचाई के मामले में दो सौ बयासी फीट अधिक ऊंचा है। यहाँ पर याद रखिएगा कि अमरकंटक की जो ऊंचाई है तीन हज़ार चार सौ अड़तीस फीट है और राजमेरगढ़ की जो पहाड़ी है तीन हज़ार सात सौ बीस फीट है, ध्यान रखिएगा। याद रखना है कि पहाड़ी के, राजमेरगढ़ की जो पहाड़ी के नीचे गुफा है जिसे ध्यान केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। ओके, तो ये सब पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। चलिए देखिए गोल्डन आइलैंड इम्पॉर्टेंट है, काफ़ी चर्चा में था ये, तो ये कोरबा ज़िले में है, याद रखिएगा। कोरबा में हसदेव पर बांगो बांध के कैच डैम एरिया में सतरेंगा और बुका झील जैसे पर्यटन केंद्र है। ध्यान रखिएगा कि यहीं पर 20 किलोमीटर दूर सुंदर सा गोल्डन आइलैंड है, याद रखना है। और याद रखना है कि गोल्डन आइलैंड 20 टापुओं का एक समूह है जिसमें बुका झील जो है सबसे बड़ा है, याद रखिएगा, है ना। तो छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल द्वारा इसी 20 किलोमीटर के इलाके को गोल्डन आइलैंड सर्किट के तौर पर विकसित किया जाएगा, ध्यान रखिएगा। और बुका झील को छत्तीसगढ़ का मॉरिशस कहते हैं, ध्यान रखना है दोस्तों, इम्पोर्टेंट है। ओके, चलिए अगला देखिएगा। अगला है आपका नगपुरा। तो नगपुरा तो काफ़ी चर्चा में था दोस्तों, ये दुर्ग जिला के अंतर्गत आता है और छत्तीसगढ़ का पहला जैन तीर्थ नगपुरा में है, जहां पर ऋषभदेव, चंद्रप्रभ, वारिसेन और वर्धमान की जो प्रतिमाएं हैं एक जगह विराजित है, ध्यान रखिएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर हाल ही में पाँच दिवसीय महोत्सव का आयोजन किया गया है ना। और याद रखिएगा यहाँ पर जो है सत्ताईस मंदिरों के शिखरों पर ध्वजादंड व कलश स्थापित किया गया, ठीक है। चलिए देखिए नरसिंह और विवंची नारायण मंदिर, तो ये आपका रायपुर जिला के अंतर्गत आता है, ध्यान रखिएगा। और ये शहर का, रायपुर शहर का इकलौता नरसिंह का मंदिर है। ध्यान रखिएगा कि भगवान नरसिंह की जो है अष्ट धातु से बनी 1000 साल पुरानी प्रतिमा जो ठंड के समय में गर्म और गर्मी के दिनों में ठंडी रहती है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो मंदिर है रायपुर के बूढ़ा तालाब से लगा ब्रह्मपुरी इलाके में है। ओके, चलिए अगला देखिएगा। अगला है आपका देखिए गौतम बुद्ध जी की प्रतिमा। इंपॉर्टेंट है, छत्तीसगढ़ में दो गौतम बुद्ध की प्रतिमा, ध्यान रखिएगा। देखिएगा कि हाल ही में चर्चित गौतम बुद्ध की प्रतिमा जो कि 1965 में बॉक्साइट मिश्रित मिट्टी से बनाया गया था, यह सरगुजा जिले के मैनपाट में स्थित है, ध्यान रखना है। और यहाँ स्थित मंदिर संतावन साल पुराने हैं और गौतम बुद्ध की जो प्रतिमा है वो 20 फीट ऊंची है। ध्यान रखिएगा कि 1965 में बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा यहीं ठहरे थे तथा इसी ने दोस्तों को है ना इस मंदिर की नींव रखी थी। और याद रखिएगा दोस्तों कि राजनांदगांव के डोंगरगढ़ में स्थित प्रज्ञागिरी पहाड़ में भी भगवान जो है बुद्ध की विशालकाय प्रतिमा स्थित है जो कि 30 फीट ऊंची है। और यहाँ हर साल दोस्तों 6 फरवरी को विशाल अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। ध्यान रखिएगा राजनांदगांव वाला प्रज्ञागिरी पहाड़ में जो गौतम बुद्ध है ना ये प्रतिमा है वो 30 फीट है और मैन पार्ट वाला 20 फीट, याद रखिएगा दोनों को। ओके, चलिए अगला देखिएगा कि दुगली ग्राम। देखिए दुगली ग्राम जो है ये गरियाबंद जिले के आदिवासी अंचल कुल्हाड़ी गांव में है ना, कुल्हाड़ी गांव में है। और यहाँ 1965 में स्वर्गीय राजीव गांधी जी का आगमन हुआ था और इसी समय उन्होंने धमतरी जिले के दुगली ग्राम की यात्रा की, जिसे अब राजीव ग्राम के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखिएगा ये गांव को। ओके, चलिए अगला देखिएगा सीता माता की रसोई। तो ये तो काफ़ी चर्चा में रहता है, है ना, और ये सबको याद होना चाहिए कि ये छत्तीसगढ़ में दोस्तों राम वन गमन पथ और चंद्रखुरी में देखिएगा कौशल्या माता के मंदिर को सहेज कर पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जा रहा है। ध्यान रखिएगा कि पर्यटन मंडल ने एमसीबी जिला मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिले में सीतामढ़ी हरचौका है ना, याद रखिएगा जिसे सीता माता की रसोई भी कहा जाता है, और सरगुजा में रामगढ़ की पहाड़ी का जो है विकास करना शुरू कर दिया है। वही है सीतामढ़ी हरचौका एमसीबी जिले के देखिए भरतपुर तहसील के अंतर्गत जनकपुर में स्थित है। और यहाँ की जो है गुफा की सत्रह कक्ष है, इन कक्षा में सत्रह शिवलिंग स्थापित है और इसे ही सीता की रसोई के नाम से जाना जाता है। याद रखना है सीतामढ़ी जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है, मवई नदी के किनारे स्थित है। ओके, ध्यान रखिएगा। देखिए अगला है, देखिए छत्तीसगढ़ का जो है पहला मॉडल हाट बाजार, याद रखना है छत्तीसगढ़ का पहला मॉडल हाट बाजार। तो ये छत्तीसगढ़ का पहला एंट्री एग्जिट द्वार वाला मॉडल हाट बाजार दंतेवाड़ा जिले के गीदम विकासखंड के अंतर्गत बारसुर में निर्माण किया गया है।
याद रखना है, देखिएगा ये छत्तीसगढ़ का पहला जो है मॉडल हाट बाजार है जहां लोगों को सभी सुविधाएं मुहैया कराई जा रही है। देखिए बारसूर अपने आप में विशेष है, तो ये बारसूर जो है वो छिंदक नागवंशियों की राजधानी थी, याद रखना है। प्राचीन नाम चक्रकोट है ना या भ्रमरकोट है। बत्तीसा मंदिर यहाँ स्थित है। गणेश जी की विशाल प्रतिमा है यहाँ पर, मामा भांजा मंदिर है और उसके बाद चंद्रादित्य मंदिर यहीं है बारसूर में, ठीक है। तो याद रखिएगा ये सबको। चलिए देखिए नागफनी उद्यान बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नागफनी उद्यान दोस्तों ये नवा रायपुर के जंगल सफारी स्थित बॉटनिकल गार्डन में कैक्टस पार्क बनाया जा रहा है, ध्यान रखिएगा, नया रायपुर है ना, इंपॉर्टेंट है। और इसमें देश भर में पाई जाने वाली प्रजातियों को शामिल है ना किया गया है, शामिल किया जाएगा। और ये जो पार्क है साढ़े चार एकड़ में बनाया जा रहा है, ओके, ध्यान रखिएगा। चलिए देखिए प्रथम किसान स्कूल, तो आप लोग भी, आप लोग को भी पता होगा दोस्तों, है ना, प्रथम किसान स्कूल। तो छत्तीसगढ़ का जो है प्रथम किसान स्कूल जांजगीर चांपा जिले के बलौदा ब्लॉक के ग्राम बेहराडी में खोला गया है, ध्यान रखना है, ओके। तो ये, ये याद रखिएगा, है ना, किस जिले में, तो जांजगीर चांपा जिले में, ठीक है। तो चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। ये है देखिए झीरम घाटी शहीद मेमोरियल स्थल, तो ये भी काफ़ी चर्चा में था। तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा दोस्तों बस्तर जगदलपुर के लालबाग मैदान में झीरम घाटी शहीद मेमोरियल का जो है लोकार्पण किया गया, ध्यान रखना है। तो यहाँ जो है झीरम घाटी शहीद मेमोरियल बत्तीस शहीदों की याद में स्थापित किया गया है। और आपको याद होगा दोस्तों कि 25 मई 2013 को सुकमा के केसलूर आ रहे काफिले पर दरभा के झीरम घाटी में नक्सली हमले में मारे गए सभी शहीदों की जो है प्रतिमाओं का अनावरण यहाँ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने किया है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये सब है, है ना, किस जिले में है ये इंपॉर्टेंट है, ओके। चलिए देखिएगा ये एक सौ इक्यावन किलो पारे का जो है शिवलिंग, ये भी ध्यान रखिएगा। तो ये किस जिले में है, तो छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले में प्रसिद्ध माँ पताल भैरवी मंदिर में एक सौ इक्यावन किलो जो है पारे का शिवलिंग की स्थापना की है ना, की गई है, तो की जाएगी, ये हो गया है, अभी हो चुका है ये। और यहाँ जो है शिव लिंगाकार माँ पताल भैरवी मंदिर के पताल लोक में माँ पताल भैरवी विराजित है, ध्यान रखिएगा, ओके। तो है ना, किस जिले में है ये इंपॉर्टेंट है, ओके, ध्यान रखिएगा। देखिए पिलग्रिम और फैसिलिटेशन सेंटर, तो ये किस जिले में है, तो ये भी आपका देखिए राजनांदगांव में है। तो देखते हैं, देखिएगा कि केंद्र सरकार की प्रसाद योजना के तहत डोंगरगढ़ में मां बमलेश्वरी मंदिर के सामने डेवलपमेंट ऑफ देखिए पिलग्रिम्स फैसिलिटेशन सेंटर श्री यंत्र भवन का जो है निर्माण किया जा रहा है। ध्यान रखना है दोस्तों कि ये जो श्री यंत्र भवन एक साल के भीतर कार्य पूरा होने का लक्ष्य रखा गया है।
और ये जो भवन है तिरालीस दशमलव तैंतीस करोड़ रुपए से है ना दस एकड़ में बनाया जा रहा है, याद रखना है, ठीक है। तो श्री यंत्र भवन यही है सब, आप है ना यहाँ पर जो जो सुविधा है आप देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, अगला है आपका पहला मैथ्स पार्क, याद रखना है पहला गणित पार्क। ये दोस्तों प्रदेश का जो है छत्तीसगढ़ का पहला मैथ्स पार्क राजनांदगांव के डोंगरगढ़ के नवोदय है ना विद्यालय परिसर में बनने जा रहा है, है ना, बन चुका होगा, ध्यान रखिएगा। देखिएगा कि गणित उद्यान में दो गेट है और यहाँ पर मुख्य द्वार को पाई का आकार दिया गया है और दूसरे द्वार को प्रकार का आकार दिया गया है। और अब तक जो है मैथ पार्क का जो काम है अस्सी फीसदी पूर्ण हो चुका है, तो अभी हो चुका होगा, ध्यान रखिएगा, याद रखना है किस जिले में है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, छत्तीसगढ़ का वृंदावन किसे बोलते हैं? तो छत्तीसगढ़ का जो है वृंदावन चंपारण को कहते हैं, याद रखना है चंपारण रायपुर जिले में स्थित है और इसका जो पुराना नाम है चंपाझर है, ध्यान रखना है चंपाझर है। देखिएगा कि चंपाझर का अर्थ होता है चंपा के फूलों का घर और यहाँ वृंदावन की तर्ज पर ही सारे मंदिर बनाए गए हैं, इसीलिए इसे छत्तीसगढ़ का क्या बोलते हैं, वृंदावन बोलते हैं, याद रखना है। यहाँ जो है शुद्ध द्वैतवाद के जो प्रवर्तक प्रसिद्ध वैष्णव संत महाप्रभु वल्लभाचार्य जी ने जन्म लिया था और चंपारण को महाप्रभु की जो है चौरासी बैठकों में से एक महत्वपूर्ण बैठक होने का गौरव प्राप्त है, ध्यान रखिएगा ना। चलिए देखिए ये, ये भी आप देख लीजिए कि यहाँ जो है पंचकोशी में है ना, पंचकोशी में से एक चमकेश्वर महादेव का मंदिर यहाँ स्थित है और चंपारण में प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा के अवसर पर मेले का आयोजन किया जाता है। ओके, तो ये सब पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। चलिए ब्रह्मलोक आश्रम, तो देखिएगा ब्रह्मलोक आश्रम ये रायपुर जिले के कुम्हारी के परसदा में विश्व जागृति मिशन परिवार के द्वारा ब्रह्मलोक आश्रम का निर्माण करवाया जा रहा है। ध्यान रखना है कि इसकी जो ऊंचाई है इक्यावन फीट है, चौड़ाई एक सौ इक्यावन और या ये जो है नब्बे फीट गहरी होगी। और पांच तल वाला ये जो मंदिर है जिसमें शिव मंदिर, बारह ज्योतिर्लिंग, माता दुर्गा और वैष्णवी का जो है दरबार रहेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना है किस जिले में है। ओके, चलिए देखिएगा देश का पहला मठ जिसके गुंबद में तिरालीस शिवलिंग है। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि देखिए सुमेरु मठ अवघड़नाथ का दरबार रायपुर जिला में स्थित है और यहाँ हाल ही में अघोर महोत्सव मनाया गया, ध्यान रखिएगा। देखिएगा कि श्री धाम सुमेरु मठ यह रायपुर जिला का जो है अघोरियों का इकलौता केंद्र है और मठ में गुंबद श्री यंत्र बनाया गया है और इसमें तिरालीस तिकोने हैं और हर तिकोनों में दोस्तों पारस से बनी शिवलिंग की स्थापना की गई है। और वीडियो को दोस्तों अधिक से अधिक शेयर करिएगा, है ना, और आपसे विनती यही है कि वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा, वही है, है ना। तो रिकॉर्ड करने में बहुत ही मेहनत लगता है दोस्तों, ठीक है। देखिए आप भी अपने हंड्रेड परसेंट लगाकर पढ़ाई कीजिएगा। ओके, देखिए हटकेश्वर नाथ मंदिर, तो ये तो वैसे आपको बुक में देखने को मिल जाएगा। तो हाल ही में चर्चित छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन शिव मंदिर हटकेश्वर है ना, हटकेश्वर नाथ, ये जो है रायपुर जिले के खारून नदी के तट पर महादेव घाट पर स्थित है।
ध्यान रखना है कि यहाँ हर वर्ष सावन महीने में एवं महाशिवरात्रि के समय मेला लगता है, याद रखना है, ठीक है। और इसे हटकेश्वर धाम एवं महादेव घाट मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर का जो निर्माण है 1402 ईस्वी में कलचुरी वंश के राजा ब्रह्मदेव ने करवाया था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए देखिए म्यूजिकल फाउंटेन, तो याद रखना है म्यूजिकल फाउंटेन तो रायपुर में ये है आपका, रायपुर से 20 किलोमीटर की दूरी में स्थित विश्व प्रसिद्ध चंदखुरी में स्थित माता कौशल्या मंदिर परिसर के रायसेन तालाब में 10 करोड़ की लागत से यहाँ पर म्यूजिकल फाउंटेन लगाया जा रहा है। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि यहाँ जो लगने वाला प्रोजेक्टर है ना, 55 मीटर लंबा 15 मीटर चौड़ा होगा एवं जर्मन तकनीक की मदद से यहाँ जो है लेजर शो होंगे। याद रखना है चंद्रखुरी धाम में उड़ीसा और मध्य प्रदेश के मूर्ति कलाकारों द्वारा श्री राम जी की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा पत्थर तराश कर चंदखुरी में ही बनाई गई है। ओके, ध्यान रखिएगा ये सब पॉइंट को इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, अगला है आपका देखिए सोलहवां स्वामी विवेकानंद स्मारक, ध्यान दीजिएगा, याद रखना है, वही है, इसको याद नहीं रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए जो विवेकानंद राष्ट्रीय युवा सम्मेलन का जो आयोजन है, ठीक है, कहाँ किया गया था, तो ये भोपाल में किया गया था, है ना। तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ नहीं है, मध्य प्रदेश की जो राजधानी भोपाल में किया गया था, यहीं पर घोषणा किया गया। तो याद रखना है कि देश भर में जो है रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के पंद्रह स्मारक है और जल्द ही रायपुर में भी स्वामी विवेकानंद स्मारक बनाया जाएगा, याद रखना है, जो देश का सोलहवां स्मारक होगा। ध्यान दीजिएगा कि स्वामी विवेकानंद जी जो है वो छत्तीसगढ़ में दो साल व्यतीत किए थे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला है, अगला है आपका गजमार पहाड़ी, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि रायगढ़ जिले में 550 फीट ऊंची गजमार पहाड़ी स्थित है और यहाँ भगवान शंकर और हनुमान जी की जो है मंदिर है, ध्यान रखना है। याद रखना है कि मंदिर जो है वो बेहद प्राचीन है और इसकी स्थापना की जो है वो पुख्ता जानकारी नहीं है। सात साल पहले यहाँ जो है दुर्गा देवी का मंदिर भी बनाया गया है। और बाल समुद्र इलाके में साठ के दशक में दोस्तों एक हाथी की जो है ट्रेन से कटकर मौत हो गई थी, इसीलिए इस पहाड़ी का जो नाम है वो गजमार पहाड़ी रख दिया गया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, देखिए तीन पर्यटन क्षेत्रों है ना स्थानों के जो है नाम बदले गए हैं, कौन-कौन से है देखिएगा। तो हाल ही में दोस्तों राज्य सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ के तीन मंदिरों के जो है नाम बदलने के निर्देश दिए गए हैं। इसमें चंदखुरी, गिरौदपुरी और सोनाखान शामिल है। ध्यान दीजिएगा कि चंदखुरी का जो है नाम, नया नाम क्या है, माता कौशल्या धाम चंदखुरी है। और छत्तीसगढ़ को दोस्तों देखिए माता कौशल्या का मायका और श्री राम जी की जो है ननिहाल माना जाता है। विश्व का दोस्तों एकमात्र कौशल्या माता जी का जो मंदिर है वो चंदखुरी में है, ध्यान दीजिएगा। और गिरौदपुरी का जो है नया नाम बाबा गुरु घासीदास धाम गिरौदपुरी रखा गया है, ध्यान रखिएगा। वहीं सोना खान का जो है नया नाम शहीद वीर नारायण सिंह धाम सोना खान होगा। ओके, तो ये सब पॉइंट है, ध्यान रखिएगा, है ना, रख दिया गया है। चलिए अगला देखिए, नागफनी का मंदिर इम्पोर्टेंट है। नागफनी का मंदिर तो दंतेवाड़ा जिले के गीदम से कुछ ही दूरी पर दोस्तों नागफनी नामक ग्राम में नागदेव का जो है प्राचीन मंदिर है। याद रखना है, ये छत्तीसगढ़ का इकलौता नागफनी का है ना नाग का मंदिर है। इसे नागफनी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। याद रखना है, छिंदक नागवंशियों द्वारा निर्मित ये जो मंदिर है स्थापत्य कला की एक बेजोड़ नमूना है। और नाग मंदिर का जो है मुख्य दिशा पश्चिम की ओर और पश्चिम की ओर है। ग्यारहवीं व बारहवीं शताब्दी की जो है यहाँ मूर्तियाँ हैं। सभी मूर्ति लगभग दो से तीन फीट ऊंची है और मंदिर के गर्भगृह में बाईं ओर नाग नागिन की मूर्ति एवं दाईं ओर गणेश भगवान की मूर्ति व शिला है ना शिलाखंड में द्वारपाल की मूर्ति स्थापित है। ओके, ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ का इकलौता नागफनी मंदिर है। ओके, देखिए नागफनी विशेष है तो उस समय था, आप इसको आप देख लीजिएगा, वही है, है ना, तो देख लीजिए कि है ना, इसको आप पढ़ लीजिएगा। ओके, तो छत्तीसगढ़ में नागवत मंदिर है ना, समय मिलेगा तो इसको पढ़ लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। दलहा पहाड़ भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। यहाँ नागफन नागपंचमी के दिन दोस्तों मेला का आयोजन होता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, रविंद्रनाथ टैगोर जी, ध्यान रखिएगा छत्तीसगढ़ में है ना, छत्तीसगढ़ से कैसे संबंधित है। तो देखिए हाल ही में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की जो है बयासीवीं पुण्यतिथि मनाया गया और सात अगस्त को उनका निधन हुआ था। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि 104 साल पहले सन 1918 में वे अपनी पत्नी के साथ गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले के गौरेला के देखिए सेनिटोरियम आए थे। ध्यान रखना है कि वह कोलकाता से बिलासपुर होते हुए पेंड्रा रोड स्टेशन पहुंचे थे। टीबी बीमारी से गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी की पत्नी मृणालिनी देवी, उपनाम याद रखिएगा बीनू, ग्रसित थी, जिनका इलाज कराने के लिए वे गौरेला आए थे। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा कि लगभग छः महीने के इलाज के बाद उनकी जो पत्नी का है ना सेनेटोरियम में ही देहांत हो गया। और इसी सेनेटोरियम के जो है है ना सेनेटोरियम के प्रांगण में गुरुदेव की जो है पत्नी को दफनाया गया और यहाँ उनकी समाधि भी बनाई गई थी। और पत्नी वियोग में ही गुरुदेव ने बिलासपुर स्टेशन में फांकी नाम की एक कविता लिखी और उनकी ये कविता आज भी बिलासपुर रेलवे स्टेशन के गेट की दीवार पर अंकित है। ओके, ये है देखिए ट्राइबल हार्टलैंड ऑफ इंडिया, तो ट्राइबल हार्टलैंड ऑफ इंडिया है ना, तो देखिए छत्तीसगढ़ के जो बस्तर जिले के अंतर्गत है ना जगदलपुर, याद रखिएगा बस्तर जिले का जिला मुख्यालय कहाँ है, जगदलपुर में है। तो जगदलपुर को दोस्तों देखिए ट्राइबल हार्टलैंड ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। याद रखना है कि अपनी विशेष जनजातियों के कारण ही इसे ट्राइबल हार्टलैंड ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखना है, ठीक है। ध्यान रखना है कि यहाँ प्राचीन विरासत, अद्भुत नज़ारे, दुर्लभ पहाड़ियों और वाटरफॉल के साथ साथ ट्राइबल गांव के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। और जगदलपुर में लमनी पार्क, तीरथगढ़ जलप्रपात, बस्तर पैलेस स्थित है, है ना, स्थित है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखिएगा, देश का इकलौता मंदिर तो किस क्षेत्र में? देखिए राज्य के धमतरी जिले के सटियारा में देश का इकलौता मंदिर है, है ना, इकलौता मंदिर है जहां पर लोग न सिर्फ देवी देवता की पूजा करते हैं बल्कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी इनकी भी पूजा की जाती है, ध्यान रखिएगा। और इसके साथ ही इस मंदिर में भारत माता की भी पूजा की जाती है। ओके, ध्यान रखिएगा, धमतरी जिला। ओके, चलिए देखिए मंगल डोंगरी अर्थात Michnar hill, very very important है, है ना, पूछ सकता है एग्जाम में। तो मंगल डोंगरी जिसे मिचनार हिल के नाम से भी जाना जाता है, यह बस्तर जिले में है ना, विकासखंड देखिए लोहंसी गुड़ा के अंतर्गत ग्राम मिचनार टू में स्थित है, ध्यान रखिएगा। ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो है, है ना, तो ये इसे पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया है। ओके, इसीलिए ये चर्चा में था। देखिए छत्तीसगढ़ के सबसे बड़े जैन स्तूप, याद रखना है कि रायपुर जिले की कोतवाली चौक में छत्तीसगढ़ के सबसे बड़े जैन स्तूप का लोकार्पण किया गया और 35 फीट ऊंचे जैन धर्म के प्रतीक चिन्ह वाले इस स्तूप का उद्घाटन है ना जैन संत ललित प्रभ एवं अन्य साधुओं ने किया। ध्यान रखिएगा रायपुर जिले में है। ओके, देखिए यहाँ निर्मित जैन कीर्ति स्तंभ स्तूप को बनाने में राजस्थान के लाल पत्थरों का उपयोग किया गया है, ध्यान रखिएगा। ओके, और इसमें जैन धर्म के सभी प्रतीक चिन्हों का उपयोग किया गया है। स्तंभ के चारों ओर चार सिरों को भी दर्शाया गया है। और इस कीर्ति स्तंभ की जो है खासियत ये है कि इसमें कहीं भी लोहे का उपयोग नहीं किया गया है और नीचे से ऊपर तक लाल पत्थरों को जोड़कर बनाया गया है। आंधी तूफान में भी ये सालों तक सुरक्षित रहेंगे। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। अगला है आलोर गुफा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी काफ़ी चर्चा में था आलोर गुफा। तो याद रखना है कि वर्ष में यहाँ पर एक बार खुलने वाला झाटीबन आलोर पहाड़ी की गुफा पर माँ लिंगेश्वरी मंदिर स्थित है और ये कोंडागांव जिले के फरस गांव में स्थित है। और याद रखना है इस वर्ष जो है 7 सितंबर 2022 को ये खुला, ध्यान रखिएगा। अगला देखिएगा, अगला है ये है देखिए साल्हेवारा घाटी, इम्पोर्टेंट है साल्हेवारा घाटी। तो ये देखिए साल्हेवारा घाटी जो है वो राजनांदगांव में स्थित है और जहां नर्मदा से साल्हेवारा मार्ग का जो है कायाकल्प किया गया है, ध्यान रखिएगा। ध्यान रखिएगा कि 36 करोड़ की लागत से 40 किलोमीटर लंबी सड़क का जो है निर्माण पूरा हो गया और यहाँ बीच में 10 किलोमीटर तक वाली घाटी में यहाँ ये क्षेत्र पड़ता है और इसे ही दोस्तों पर्यटन के लिहाज से डेवलप किया जा रहा है। पूर्व में राजनांदगांव के ही नक्सल क्षेत्र के तीन पहाड़ को काटकर 12.70 किलोमीटर लंबी सड़क देखिए बरकट्टा से कुम्हारवाड़ा तक बनाई गई थी और यहाँ की घाटी में देखिए हेयर पिन जैसे नौ मोड़ दिखाई देते हैं और इसे ही बैताल रानी घाटी के नाम से जाना जाता है।
याद रखिएगा बैताल रानी घाटी। ओके, चलिए अगला देखिएगा किनकेल पहाड़, इंपॉर्टेंट है किनकेल पहाड़। तो ये जशपुर जिले के जशपुर नगर में किनकेल पहाड़ स्थित है और इस पहाड़ के ऊपर दोस्तों मैदान पूरी तरह से जो है, इस पहाड़ के जो ऊपर का जो मैदान है वो पूरी तरह घास से ढक चुका था, इसीलिए ये चर्चा में था। अपने प्राकृतिक सौंदर्य के कारण ये चर्चा में था, याद रखना है। अगला है आपका देखिए लक्ष्मण झरिया। याद रखना है कि ये कोरिया जिले में 250 फीट ऊंची पहाड़ी पर अमरपुर गेल्हापानी सड़क मार्ग है और यहाँ जो है 28 से ज़्यादा मोड़ है, इसे ही लक्ष्मण झरिया मार्ग के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखिएगा लक्ष्मण झरिया। देखिएगा कि कोयला खदानों से टैक्स लेने, ये सब आप पढ़ लीजिएगा, है ना। नेक्स्ट है आपका देखिए ये है, है ना, राम वन गमन पथ। याद रखना है देश में छत्तीसगढ़ दोस्तों पहला ऐसा राज्य होगा जहां पर भगवान राम की जो है नौ ऊंची ऊंची प्रतिमाएं होगी, ध्यान दीजिएगा। याद रखना है दोस्तों कि इसकी शुरुआत चंद्रखुरी से है ना हो चुकी है और यहाँ इक्यावन फीट ऊंची राम की जो है प्रतिमा स्थापित हो चुकी है। ध्यान रखिएगा कि छत्तीसगढ़ के आठ जगहों पर, जिसमें आपका सीतामढ़ी हर चौका हम लोग पढ़े हैं, कोरिया जिला, शिवरी नारायण, जांजगीर चांपा, सरगुजा है ना, सरगुजा के अंतर्गत रामगढ़, तुरतुरिया, बलौदा बाजार, राजिम, गरियाबंद, सिहावा, सप्तऋषि आश्रम, धमतरी और जगदलपुर बस्तर और उसके बाद रामाराम जो कि सुकमा जिले के अंतर्गत है। यहाँ भगवान राम जी की जो है 25 फीट ऊंची ऊंची मूर्तियाँ लगाई जाएगी और इन मूर्तियों को 16 फीट ऊंचे प्लेटफॉर्म पर स्थापित किया जाएगा। इस तरह दोस्तों कुल मिलाकर एक मूर्ति की जो ऊंचाई है 41 फीट हो जाएगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि इन मूर्तियों को छत्तीसगढ़ में मिलने वाले बिल्हा स्टोन एवं ग्वालियर के जो है सैंड स्टोन से बनाई जा रही है। ध्यान रखिएगा कि राम वनगमन पथ का जो है कार्य है ना 2019 से शुरू हुआ था और ये जो है 2000 देखिएगा 2260 किलोमीटर में विकसित हो रहा है। याद रखिएगा 2260 किलोमीटर में विकसित हो रहा है और एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए से ये जो है राम वन गमन पथ तैयार हो रहा है। ठीक है, ये सब पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका हरी घाटी। ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ है ना, छत्तीसगढ़ में दंतेवाड़ा जिले के किरंदुल शहर से 20 किलोमीटर की दूरी पर बैलाडीला के पहाड़ियों में नए जलप्रपात एवं जुरासिक काल का जो है ट्री फर्न पौधा मिला है और इस क्षेत्र को स्थानीय लोग हरी घाटी के नाम से जानते हैं, ध्यान देना है। ठीक है, और पूरे विश्व में अफ्रीका अमेरिका के बाद बैलाडीला की पहाड़ी में जुरासिक काल का जो है ट्री फर्न पौधा मिला है और एक रिसर्च के अनुसार यहाँ जुरासिक काल में शाकाहारी डायनासोर की प्रजाति निवास करती थी। ठीक है, तो ये सब पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला देखिएगा, अगला है आपका देखिएगा खुड़िया रानी गुफा। ध्यान देना है खुड़िया रानी गुफा। तो खुड़िया रानी गुफा जशपुर जिले के बगीचा गांव से 17 किलोमीटर दूरी पर स्थित है और यह गुफा इस अंचल के आदिवासियों का प्रमुख धार्मिक स्थल है, ध्यान देना है। आदिवासियों का जो है पुजारी बैगा यहाँ पर पशु बलि देकर पूजा कराते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिए देश देखा पहाड़ी। तो इम्पोर्टेंट है देश देखा पहाड़ी। ध्यान दीजिएगा कि जशपुर जिले के जशपुर नगर से करीब 12 किलोमीटर की दूरी पर देश देखा पहाड़ी स्थित है, ध्यान देना है। ध्यान देना है कि यहाँ जो है सूर्यास्त के समय विहंगम दृश्य को देखा जा सकता है। करीब 1300 फीट की ऊंचाई से सूर्यास्त का नज़ारा यहाँ देखना प्रकृति के साथ खुद को जोड़ने जैसा है। देश देखा पहाड़ी का जो है ऐतिहासिक महत्व भी है और रियासत काल के वक्त जशपुर रियासत के सैनिक देश देखा कि पहाड़ से नारायणपुर के डोम राजाओं के जो साम्राज्य पर नज़र रखते थे। देश देखा पहाड़ की चोटी से चराईडान, कुनकुरी, नारायणपुर का जो है पूरा इलाका साफ देखा जा सकता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा किस ज़िले में है, ठीक है। चलिए नागफनी मंदिर, तो इसको तो हम लोग देख लिए हैं, ठीक है, नागफनी का मंदिर। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, ये है देखिएगा, देखिए 200 साल पुरानी घंटी इम्पोर्टेंट है। तो देखिए छत्तीसगढ़ के बस्तर में भगवान शिव जी का जो है एक प्रसिद्ध मंदिर है। इस मंदिर में करीब 200 साल जो है पुरानी घंटी लगी हुई है, ध्यान देना है। ये पिक को आप देख लीजिए, देखिएगा कि घंटी में है ना 1806 लंदन लिखा हुआ है और तत्कालीन ब्रिटिश के राज्यपाल ने यह घंटी जो है मंदिर में चढ़ाई थी। तब से ये जो घंटी है मंदिर के प्रांगण में लगी हुई है और पर्यटकों के लिए जो है आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। इसका वजन करीब 15 किलो है और प्योर लोहे से बनी इस घंटी की खास बात यह है कि इसमें कभी जंग नहीं लगती, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, ये देखिए ये थोड़ा सा और पॉइंट है। देखिए मंदिर की जो है खुदाई के दौरान शिवलिंग के साथ ग्रामवासियों को यह घंटी मिली थी, जिसके बाद इस मंदिर का जो है जीर्णोद्धार किया गया और महाशिवरात्रि और सावन के मौके पर है ना इस मंदिर में दोस्तों मेला का आयोजन होता है। ओके, चलिए अगला देखिएगा। अगला है आपका भनवाटन, इम्पोर्टेंट है। तो ये बिलासपुर जिला के अंतर्गत बिलासपुर से कटनी रूट पर पचासवें किलोमीटर में देखिए छत्तीसगढ़ की सातवीं रेलवे सुरंग भनवाटन के पास पहाड़ों में बनेगी। तो भनवाटन इसीलिए ये चर्चा में था सुरंग के कारण। देखिएगा कि बिलासपुर में पेंड्रा रोड के बीच भनवाटन के पास अभी दो सुरंगें हैं, तीसरी सुरंग जो है बननी है। भनवाटन के पास एक सुरंग 115 साल पहले और दूसरी जो है 56 साल पहले बनाई गई थी। और पहली सुरंग अंग्रेज़ों के ज़माने में बनी है और दूसरी जो है 1956 में भारतीय रेलवे ने बनाई थी। और भनवाटन में याद रखना है मरही माई का मंदिर है। ओके, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखिए। अगला है देखिए संविधान का इकलौता मंदिर, तो काफ़ी चर्चा में था संविधान दिवस के अवसर पर। तो बस्तर जिले के जगदलपुर में जिला मुख्यालय से करीब 35 किलोमीटर की दूरी पर देखिए बुरुंगपाल गांव में संविधान का मंदिर है, जो कि देश का इकलौता संविधान का मंदिर है, ध्यान देना है। और यहाँ पर एक आधारशिला रखी गई थी जिस पर पांचवी अनुसूची के प्रावधान लिखे गए हैं और इसकी स्थापना 6 अक्टूबर उन्नीस सौ बयानवे को की गई थी। इस मंदिर में संविधान की पूजा भी की जाती है, ठीक है। चलिए देखिएगा, इसका जो निर्माण है स्थानीय आदिवासियों ने करवाया था और स्थानीय भाषा में इसे लोग जो है गुड़ी कहते हैं। ओके, चलिए अगला देखिए।
और ये है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, है ना, तो समय है आपके पास तो इसको आप पढ़ लीजिएगा, है ना, PDF से भी आप पढ़ सकते हो। चलिए अगला देखिएगा, नेक्स्ट है आपका देखिएगा चंपई, चंपई माता का मंदिर। ध्यान रखिएगा कि चंपई माता का मंदिर महासमुंद जिले में स्थित है और ये जो है धार्मिक स्थल महासमुंद जिला मुख्यालय से 11 किलोमीटर की दूरी पर महासमुंद खल्लारी मार्ग पर पहाड़ी के ऊपर स्थित है, ध्यान देना है। तो ये पिक है, देख लीजिएगा। देखिएगा कि इस पहाड़ी का जो है नाम महादेव पठार है और इसे डुंगरी भी कहा जाता है। और ये जो है देवी प्रतिमा सुरंगनुमा खो में स्थापित है, इसे गढ़िन दाई के नाम से भी जाना जाता है, ध्यान रखना है। और यहाँ पत्थर से बनी दो प्रतिमाएं हैं जिनमें आंखें जड़ी हुई हैं। नवरात्र के अवसर पर यहाँ मेला लगता है तथा जोत जलाई जाती है, ठीक है, ध्यान रखना है। चलिए अगला देखिएगा, अगला है आपका राजा राव पठार, इम्पोर्टेंट है राजा राव पठार, तो अभी अभी चर्चा में था ये। तो शहीद वीर नारायण सिंह के शहादत दिवस के अवसर पर बालोद जिला के जो है राजा राव पठार में वीर मेला का आयोजन किया गया था, ध्यान रखना है। ध्यान रखना है दोस्तों कि राज्यपाल सुश्री अनुसुईया उइके जी ने शहीद वीर नारायण सिंह के प्रतिमा का भी अनावरण किया, ठीक है। और वही है, ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ का जो है प्रथम शहीद है वीर नारायण सिंह जी, ध्यान रखिए। चलिए अगला देखिएगा, लक्ष्मण धारा जलप्रपात, तो इम्पोर्टेंट है लक्ष्मण धारा जलप्रपात, तो ये गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर देखिएगा ताराखार जलप्रपात, दुर्गा धारा जलप्रपात, लक्ष्मण धारा जलप्रपात वही और झोझा जलप्रपात स्थित है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये सब है पॉइंट, ध्यान रखिएगा। और यहाँ राजमेरगढ़ वही समुलाई कुंड, शिव घाट, लखन घाट और गंगई नेचर कैंप और चुनादाई और परेबा पथ आदि शक्ति मंदिर, बेनीदाई और घाघरा डैम, हवा पत्थर, मलनिया डैम, जोगी गुफा व बेलमगढ़, है ना, बेलमगढ़ गुफा, ये प्रमुख जो है पर्यटन स्थल है, ठीक है, जाइएगा कभी घूमने के लिए। चलिए अगला देखिएगा, अगला है आपका, ओके ये हो गया है। चलिए वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आशा करता हूँ कि वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो, कुछ जानने को मिला हो, आपके नॉलेज में वृद्धि हो और आपके एग्ज़ाम में भी हेल्पफुल हो, ऐसी मैं आशा करता हूँ। और पार्ट वन और पार्ट टू दोनों का अगर आपको PDF चाहिए दोस्तों तो दोनों के लिए है ना, देखिए इसको बनाने में बहुत मेहनत लगा है दोस्तों, सर्च करने में सिर्फ मेरा मेहनत नहीं लगा है, दो तीन लोगों मिल के इसको है ना सर्च किए हैं, खोजे गए हैं, पिछले छः महीने का है और पर्यटन से संबंधित है। सिर्फ सिर्फ आपको दस रुपये देना पड़ेगा। यहाँ पर देखिएगा गूगल पे है, गूगल पे या फिर फ़ोन पे कुछ भी करिए, है ना, आपको मिल जाएगा। सिर्फ सिर्फ दस रुपये है, ठीक है। तो दो चाय का मूल्य है, तो शेयर करिएगा अधिक से अधिक, है ना, और अधिक से अधिक शेयर करिएगा। चलिए, है ना, यहाँ पर दिया हुआ है, आपको व्हाट्सअप कर दिया जाएगा, ठीक है, व्हाट्सअप कर दिया जाएगा या मेल कर दिया जाएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। और कुछ ज़्यादा ही ज़रूरत रहेगा दोस्तों, अगर आपके पास फ़ोन पे नहीं है, है ना, फ़ोन पे नहीं है, गूगल पे नहीं है, कुछ नहीं चलाते, तो आपको फ्री में दे दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, मेल कर दिया जाएगा आपको, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।